हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल में। सिंघाड़े का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच देसी घी डालेंगे और घी को गर्म होने देंगे। और ये देखिए यहाँ पर ये घी गर्म हो गया है, इसी में डाल देंगे एक कटोरी लगभग सिंघाड़े का आटा। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। रुकना बिल्कुल नहीं है हमें, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। और इसे तब तक भुनेंगे जब तक कि ये अच्छी तरह से ब्राउन ना हो जाए। खूब अच्छी तरह से भुनेंगे इसे चलाते हुए। और यहाँ पर देखिए हमारा सिंघाड़ा का आटा अच्छी तरह से ब्राउन हो गया है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें भूनना है आटे को। और अब गैस को बंद कर देंगे और इसी में डालेंगे एक कटोरी भर कर चीनी। चीनी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। और अब हम डाल देंगे इसी में पानी। पानी डालकर इसे अच्छी तरह से मिलाएँगे। गैस को अभी हम ऑन नहीं करेंगे, इसे अच्छी तरह से मिलाएँगे। एक भी लम्स ना रहे। अच्छी तरह से आप देख सकते हैं इसी तरीके से मिला लेंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दिया है। इतना ही पानी हमें सिंघाड़े के हलवे के लिए डालना है और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। आप देख सकते हैं एक भी लम्स नहीं है इसमें। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब हम गैस को ऑन कर देंगे। गैस को ऑन करने के बाद इसे लगातार चलाते रहेंगे। एक मिनट भी हमें इसे नहीं छोड़ना है, छोड़ के कहीं नहीं जाना है। लगातार इसी तरीके से चलाते रहेंगे। गैस को हाई फ्लेम पे ही रखेंगे, मीडियम फ्लेम पे नहीं रखना है हमें। और इसे लगातार इसी तरीके से पानी को सुखाएँगे। और ये हलवा गाढ़ा हो चुका है, इसका पानी भी अच्छी तरह से सूख गया है। ऊपर से डाल देंगे दो चम्मच घी। घी डालकर फिर अच्छी तरह से इसे मिला देंगे। और इसे मिलाने के बाद इसे एक थाली में पलट देंगे। थाली में घी नहीं लगाना है, बिना घी के भी ये हलवा अच्छी तरह से जम जाता है। और इसे थाली में अच्छी तरह से फैला देंगे। आपको कैसा हलवा पसंद है, मोटा या पतला, आप उसके हिसाब से फैला सकते हैं। और यहाँ पर देखिए 10 से 15 मिनट हो गए हैं, हमारा हलवा जमकर तैयार हो गया है। चलिए इसे हम चक्कू से काट देते हैं।
आप चाहें तो इसमें सूखे मेवे भी डाल सकते हैं हलवे में। फ्रेंड्स, एक बार आप हमारा ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अपने अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।